स्वागत है बच्चों आपका अपने YouTube channel Todaysdawneducation में। प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सिक्स क्लास की हिस्ट्री और आज जो हम सॉल्व करने वाले हैं वो है चैप्टर नंबर टेन, व्यापारी राजा और तीर्थयात्री। आज हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना देर किए हम शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित के उपयुक्त जोड़े बनाओ। मैचिंग वर्ड है ये, तो चलिए मैच करते हैं हम। दक्षिणापथ के स्वामी, तो इसको मैच करेंगे हम ए का थर्ड में, सातवाहक वंश के शासक, सातवाहक शासक, ठीक। नेक्स्ट है मुवेंदार, मुवेंदार इसका होगा बी का फाइव, और सी का होगा अश्वघोष का फर्स्ट यानी बुद्ध चरित, और डी का मैच करेंगे हम सेकंड वाले में महायान बौद्ध धर्म यानी बोधिसत्व का महायान बौद्ध धर्म, और ई का मैच करेंगे हम फोर्थ में ह्वेनसांग का चीनी यात्री, ह्वेनसांग एक चीनी यात्री था जो भारत आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजा सिल्क रूट पर अपना नियंत्रण क्यों कायम करना चाहते थे? तो इसका आंसर देखते हैं। राजा सिल्क रूट से गुजरने वाले व्यापारियों को आसपास के लोगों के द्वारा यात्रा शुल्क वसूलने और लुटेरों के आक्रमण से सुरक्षा प्रदान करते थे। इससे निश्चिंत होकर व्यापारी सिल्क रूट से सामान लाने और ले जाने लगे। इससे व्यापार में मुनाफा बढ़ा। इन सुविधाओं के बदले व्यापारी इन शासकों को कर, शुल्क और तोहफे देते थे। इन आर्थिक लाभ के कारण कुछ शासक सिल्क रूट के बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण कायम करना चाहते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्यापार और व्यापारियों के रास्ते के बारे में जानने के लिए इतिहासकार किन-किन साक्ष्यों का उपयोग करते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं।
इतिहासकार व्यापार और व्यापारिक रास्ते के बारे में जानने के लिए विभिन्न साक्ष्यों का प्रयोग करते हैं। साक्ष्य यानी सबूत, ठीक है। वे तीर्थयात्री द्वारा लिखे किताबों का अध्ययन कर व्यापारिक रास्ते को जानने की कोशिश करते हैं। अगर कोई सामान बहुत दूर देश से लाया गया है तो इससे पता चलता है कि विश्व के दूसरे देशों के साथ भी यहाँ के व्यापारिक संबंध थे। जैसे रोम में यहाँ से मसाले और सोने पहुँचाए जाते थे। साथ ही इतिहासकार उस समय के प्रचलन में मिले सिक्कों से भी व्यापार का पता चलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भक्ति की प्रमुख विशेषताएं क्या थीं? तो इसका आंसर देख लेते हैं। भक्ति की प्रमुख विशेषताएं निम्न तरह की हैं। पहला है, इसमें देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। दूसरा है, इसमें सभी जाति, धर्म और वर्ग के द्वार खुले थे। और तीसरा है, इसको अपनाने वाले लोग आडंबर को छोड़कर ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। और अगला पॉइंट है इसका, इसमें आराध्य देवी देवताओं की पूजा मानव के रूप में, मानव के रूप के अलावा और किसी भी रूप में की जा सकती थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चीनी या तीर्थयात्री भारत क्यों आए, कारण बताओ। देखते हैं इसका आंसर। व्यापारियों के साथ कुछ तीर्थयात्री भी यहाँ आते थे। उनमें से कुछ तीर्थयात्री चीन से यहाँ आए आए थे। वे सब बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों और प्रसिद्ध मठों को देखने यहाँ आए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को Subscribe करें ताकि आप ये ऐसे ही पिछले चैप्टर्स के Question आंसर को भी देख सकें। इसके लिए आप हमारे Playlist में जा करके उन videos को देख सकते हैं, इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं हिस्ट्री के। चलिए देखते हैं, साधारण लोगों का भक्ति के प्रति आकर्षित होने का कौन सा कारण होता है? तो इसका आंसर देखते हैं। भक्ति के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति अपने मन मुताबिक किसी भी देवी देवताओं को चुन सकता है। अब देवी देवताओं की पूजा किसी भी रूप में अपने तरीके से करने की आज़ादी थी। अब धर्म पर से ब्राह्मणों का वर्चस्व खत्म हो चुका था। वर्चस्व यानी वर्चस्व का मतलब होता है एकाधिकार। वर्चस्व का मतलब एकाधिकार।
ब्राह्मणों का एकाधिकार जो था धर्म पर से खत्म हो चुका था और आडंबर और कुरीतियों का भी कोई स्थान नहीं था। आडंबर यानी पाखंड, वैसी रीतियाँ और परंपराएँ जो बुरी है, जैसे कि सती प्रथा। सती प्रथा जो थी वो बुरी थी, एक बुरी प्रथा थी, इसे कुरीति कह सकते हैं हम। इसमें विधवा औरतों को जो है उसके हस्बैंड के चिता पर ही सुला करके, लिटा करके उसको ज़बरदस्ती उसको जला दिया जाता था इसमें। तो ये एक बुरी प्रथा थी, तो इसको कुरीति कह सकते हैं हम। तो उस समय में अब कुरीतियों का भी जो और आडंबरों का भी कोई स्थान नहीं था। ये सभी साधारण नियम साधारण लोगों को भक्ति के प्रति आकर्षित कर रहे थे। और ये जो साधारण नियम थे, यानी कि नियम जो थे वो बिल्कुल साधारण थे, कोई कठिन नहीं थे, इसलिए जो सामान्य लोग थे, साधारण लोग थे, उनको जो है भक्ति के प्रति आकर्षित वो हो रहे थे, उनको आकर्षण हो रहा था भक्ति के प्रति। ठीक है, I am sure समझ में आ रहा होगा आपको। तो चलिए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं तो उसको भी देख लेते हैं। भारत किस चीज़ यानी सामान के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था? तो इसका आंसर है सोना, मसाले। मसालों में काली मिर्च प्रमुख है जो कि साउथ में बहुत होता है, इसमें केरला कह सकते हैं, केरला में बहुत होता है काली मिर्च। और बेसिकली साउथ में जो है कीमती पत्थर बहुत होते हैं, बहुत मिलते हैं वहाँ पर, पत्थरों के लिए जाना जाता है साउथ, कीमती पत्थरों के लिए। ठीक है। चोलों का महत्वपूर्ण सत्ता केंद्र कहाँ था? तो इसका आंसर है पुहार या कावेरी पट्टनम। पुहार या कावेरी पट्टनम चोलों का महत्वपूर्ण सत्ता का केंद्र था। सत्ता का केंद्र यानी जहाँ से वो शासन करते थे, जहाँ से वो शासन करते थे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पांड्यों की राजधानी कहाँ थी? पांड्यों की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर है मदुरै। पांड्यों की राजधानी कहाँ थी? मदुरै में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिल्क रूट किसे कहते हैं? तो इसका आंसर देख लेते हैं। जिन मार्गों से व्यापारी सिल्क के कप, सिल्क के कपड़े चीन से विश्व के अन्य जगहों पर ले जाते थे उसे सिल्क रूट कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसके शासनकाल में सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी? तो इसका आंसर है कुषाणों के शासनकाल में। कुषाणों के शासनकाल में सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? तो इसका आंसर है कनिष्क। कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा जो था वो था कनिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की यात्रा पर कौन-कौन से चीनी बौद्ध यात्री कब कब आए थे? तो इसका आंसर देखते हैं, फाशियेन 1600 ईस्वी पूर्व में और ह्वेनसांग, ह्वेनसांग, ह्वेनसांग 1400 ईस्वी पूर्व में और यत्सिंग लगभग 1350 ईस्वी पूर्व में आए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भक्ति मार्ग की चर्चा हिंदुओं के किस पवित्र ग्रंथ में की गई है? तो इसका आंसर देखते हैं, तो इसका आंसर है भगवत गीता। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, रेशम बनाने के तरीके का सबसे पहले आविष्कार कहाँ और कब हुआ? तो इसका आंसर है चाइना में सात हजार साल पहले। रेशम बनाने की तकनीक का सबसे पहले आविष्कार चाइना में हुआ और कब हुआ? सात हजार साल पहले अप्रॉक्स में। नेक्स्ट देखते हैं, बुद्ध चरित्र के रचयिता कवि अश्वघोष किसके दरबार में रहते थे? यानी बुद्ध चरित्र एक पुस्तक है, उसके रचना करने वाले अश्वघोष, यानी बुद्ध चरित्र की रचना किसने की है? अश्वघोष ने। तो ये अश्वघोष किसके दरबार में रहते थे? तो इसका आंसर है कनिष्क के दरबार में, कनिष्क के दरबार में। नेक्स्ट देखते हैं, सात वाहनों का सबसे प्रमुख राजा कौन था? उसकी माता का क्या नाम था? तो इसका आंसर है सात वाह सात वाहनों का सबसे प्रमुख राजा सतकर्णी था। ठीक है, सतकर्णी था और उसकी माता का नाम गौतमी बालश्री था। ठीक है, तो यहीं पे ये चैप्टर समाप्त होता है। I am sure ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए Todaysdawneducation.